सो यो व्हाट्सअप गाइस, कैसे हो आप सब लोग। तो गाइस मैं फिर से आ चुका आप सभी लोग के लिए एक एक्साइटिंग सा वीडियो लेकर। तो गाइस जैसे कि आप लोग को पता है कि हमारा नया रैंक सीजन आए हुए दो दिन हो चुके हैं और यार हर एक यूट्यूबर Rank Push करने में लगा हुआ है। सो गाइस मैं भी Rank Push कर रहा था, लेकिन गाइस मेरी इतनी ज़्यादा हैसियत नहीं है कि मैं यार किसी और को अपनी आईडी देकर Rank Push करवाऊंगा। सो गाइस मेरे गेम में कई ज़्यादा हैकर्स आए, इसलिए मैंने Rank Push करना बंद कर दिया। तो गाइस सर आप लोग को भी पता है कि यार Rank Push करने में कई ज़्यादा तकलीफें आती है, लेकिन गाइस आज हम लोग बात करने वाले हैं कुछ ऐसे लेजेंड्स के बारे में जो ना ही डबल रैंक टोकन यूज करते हैं, ना ही अपनी आईडी किसी के साथ शेयर करते हैं, लेकिन यार वो फिर भी ग्लोबल में रहते हैं। सो गाइस सर कौन कौन है ऐसे प्लेयर्स, आइए जानते हैं आज की वीडियो में। सो गाइस यार वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप लोगों ने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो यार सबसे पहले इस चैनल को सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि यार आप लोग को इस चैनल पे इस तरीके की इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने को मिलते रहेंगी। सो गाइस यार वीडियो को लाइक कर देना। तो चलिए शुरू करते हैं। सो गाइस जैसे कि आप लोग को पता है कि यार Rank Push करना इतना ज़्यादा भी आसान नहीं है और यार अगर आप लोग भी Rank Push करते हो तो यार आप लोग को भी पता होगा कि यार एक Rank Push करने वाले बंदे को कितनी ज़्यादा कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है। जैसे कि यार उसको नींद आती है लेकिन उसको सोना नहीं होता है, उसको लगातार दो तीन दिन जागना पड़ता है और यार अपनी Rank Push करनी पड़ती है। और यार बीच में कभी कोई अगर हैकर आ जाता है तो यार वो कितना ज़्यादा माइनस लगा लेता है। अगर आप लोग भी हैकर से परेशान हो तो यार एक बार कमेंट सेक्शन में जरूर लिखना कि यार हम लोग को भी हैकर ने मारा था। सो गाइस सर अब हम लोग बढ़ते हैं अपने नंबर फिफ्थ प्लेयर की तरफ, जो कि है हमारे यूजी आयुष। तो गाइस सर आप लोगों ने हमारे आयुष भाई का तो नाम सुनी रखा होगा। हमारे आयुष भाई हर सीजन ग्रैंड मास्टर जाते हैं और यार ये पहले से नहीं जाते थे, लेकिन इन्होंने कुछ सीजन पहले से स्टार्ट कर दिया ग्रैंड मास्टर जाना। और गाइस सर आप लोग को मुझे बताते हुए काफी ज्यादा खुशी हो रही कि यार ये बंदा इतनी ज्यादा एज का नहीं है, लेकिन गाइस इसका डेडिकेशन गेम के प्रति काफी ज्यादा है और यार ये इवन ई स्पोर्ट्स के टूर्नामेंट भी खेलता है। और गाइस अगर इस बंदे के बिहेवियर के बारे में बात करूँ तो यार इस बंदे के बिहेवियर ने इसके पूरे कैरेक्टर में एकदम चार चांद लगा दिया। क्योंकि गाइस जैसे कि आप लोग को भी पता है कि वांटेड राज भाई का क्या सीन हुआ था, क्या उनकी सिचुएशन थी, तो यार उस समय सबसे पहले कोई एक ऐसे यूट्यूबर थे जिन्होंने उनको प्रमोट किया था, वो थे हमारे यूजी आयुष यानी कि अनग्रेजुएट आयुष। और गाइस अगर इनकी गिल्ड की मैं बात करूँ तो यार इनकी गिल्ड में काफी ज्यादा यूनिटी है और इवन मेरे काफी ज्यादा दोस्त उन्हीं की गिल्ड से हैं। तो यार वो बताते रहते कि हमारे आयुष भाई काफी ज्यादा पोलाइट है और अपनी गिल्ड मेट्स के साथ खेलते रहते हैं, उनके साथ हमेशा अच्छे से बात करते हैं, कभी भी उन्होंने घमंड नहीं किया कि यार उनके इतने ज्यादा सब्सक्राइबर्स अपने सब्सक्राइबर बेसिस पे उन्होंने कभी भी घमंड नहीं किया और यार हमेशा पोलाइटली बात किया हर एक बंदे से। सो गाइस सर आज मैं चैलेंज करने वाला हूं सारी की सारी यूजी आर्मी को। तो गाइस अगर आप लोग भी यूजी आर्मी यानी कि Ungraduate Gamer के फैन हो या तो उनके फॉलोवर हो तो यार एक बार कमेंट सेक्शन में जाके जरूर लिखना है हैशटैग यूजी आयुष। तो गाइस सर आज मैं देखना चाहता हूं कि यार हमारे Ungraduate Gamer की कितनी ज्यादा फैन फॉलोइंग है। तो गाइस अगर आप लोग भी उनमें से एक हो तो यार आप लोग को कमेंट सेक्शन में जाके लिखना है हैशटैग यूजी आयुष। तो गाइस सर हमारे Ungraduate Gamer के बाद अब हम लोग बढ़ते हैं अपने फोर्थ नंबर के प्लेयर की तरफ, जो कि होने वाले हमारे एस के साबिर बॉस। सो गाइस जैसे ही आप लोगों ने एस के साबिर बॉस का नाम सुना होगा तो यार आप लोग सोचोगे कि यार मैंने इनको इस लिस्ट में फोर्थ नंबर पे क्यों रख रखा है, क्योंकि यार ये बंदा नंबर वन पे होना डिजर्व करता है। तो गाइस सर आप लोग को भी पता है हमारे एस के साबिर बॉस एक टाइम पे हमारे ग्लोबल में गए थे और यार ग्लोबल नंबर वन पे गए थे।
तो गाइस सर उस समय हमारे रीजन नहीं हुआ करते थे, उस समय हुआ करता था पूरा ग्लोबल और यार उस समय रिप्रेजेंट करते थे वो हमारी इंडिया कंट्री को, जो कि यार काफी ज्यादा बड़ी बात है। लेकिन गाइस सर उसके बाद हमारे साबिर बॉस भाई ने ग्लोबल पुश करना बंद कर दिया, ग्रैंड मास्टर पुश करना बंद कर दिया। लेकिन गाइस इस सीजन वो फिर से गए हैं ग्रैंड मास्टर, इसलिए मैंने उनको इस लिस्ट में फोर्थ नंबर पे रख रखा है। सो गाइस शायद आप लोग रीजन समझ गए होंगे। तो गाइस सर अगर हम लोग बात करें हमारे एसके साबिर बॉस की गेम प्ले की, तो यार आप लोग को उनका गेम प्ले इतना फास्ट देखने को नहीं मिलेगा, लेकिन गाइस आप लोग को देखने को मिलेगा इनके गेम प्ले में एकदम प्लानिंग स्ट्रेटजी, किस तरीके से बंदे को इजीली खत्म करते हैं और यार ये क्या प्लानिंग बना के पूरा स्क्वाड वाइप करते हैं। तो गाइस सर आप लोग को एसके साबिर बॉस की गेम प्ले में ये खास बात देखने को मिलेगी। अगर आप लोग देखना चाहते हो वन टैप हेडशॉट टपाटप एकदम ग्लू वॉल लगते हुए देखना चाहते हो, तो यार आप लोग को इनके गेम प्ले में वो चीज देखने को नहीं मिलेगी। सो गाइस सर उम्मीद करता हूं आप लोग भी हमारे एसके साबिर बॉस भाई के फैन होंगे। और यार मुझे लगता है आजकल कि हमारे साबिर बॉस भाई के फैन काफी ज्यादा कम हो गए। अगर आप लोग हमारे साबिर बॉस भाई के काफी बड़े फैन हो तो यार आप लोग को कमेंट सेक्शन में जाके लिखना है hashtag Sabir boss. So guys जैसे ही आप लोगों ने एसके साबिर बॉस का नाम सुना होगा तो यार आप लोग सोचोगे कि यार मैंने इनको इस लिस्ट में फोर्थ नंबर पे क्यों रख रखा है, क्योंकि यार ये बंदा नंबर वन पे होना डिजर्व करता है। तो गाइस सर आप लोग को भी पता है हमारे एसके साबिर बॉस एक टाइम पे हमारे ग्लोबल में गए थे और यार ग्लोबल नंबर वन पे गए थे। तो गाइस सर उस समय हमारे रीजन नहीं हुआ करते थे, उस समय हुआ करता था पूरा ग्लोबल और यार उस समय रिप्रेजेंट करते थे वो हमारी इंडिया कंट्री को, जो कि यार काफी ज्यादा बड़ी बात है। लेकिन गाइस सर उसके बाद हमारे साबिर बॉस भाई ने ग्लोबल पुश करना बंद कर दिया, ग्रैंड मास्टर पुश करना बंद कर दिया। लेकिन गाइस इस सीजन वो फिर से गए हैं ग्रैंड मास्टर, इसलिए मैंने उनको इस लिस्ट में फोर्थ नंबर पे रख रखा है। सो गाइस शायद आप लोग रीजन समझ गए होंगे। तो गाइस सर अगर हम लोग बात करें हमारे एसके साबिर बॉस की गेम प्ले की, तो यार आप लोग को उनका गेम प्ले इतना फास्ट देखने को नहीं मिलेगा, लेकिन गाइस आप लोग को देखने को मिलेगा इनके गेम प्ले में एकदम प्लानिंग स्ट्रेटजी, किस तरीके से बंदे को इजीली खत्म करते हैं और यार ये क्या प्लानिंग बना के पूरा स्क्वाड वाइप करते हैं। तो गाइस सर आप लोग को एसके साबिर बॉस की गेम प्ले में ये खास बात देखने को मिलेगी। अगर आप लोग देखना चाहते हो वन टैप हेडशॉट टपाटप एकदम ग्लू वॉल लगते हुए देखना चाहते हो, तो यार आप लोग को इनके गेम प्ले में वो चीज देखने को नहीं मिलेगी। सो गाइस सर उम्मीद करता हूं आप लोग भी हमारे एसके साबिर बॉस भाई के फैन होंगे। और यार मुझे लगता है आजकल कि हमारे साबिर बॉस भाई के फैन काफी ज्यादा कम हो गए। अगर आप लोग हमारे साबिर बॉस भाई के काफी बड़े फैन हो तो यार आप लोग को कमेंट सेक्शन में जाके लिखना है हैशटैग साबिर बॉस। तो गाइस सर साबिर भाई के बाद अब हम लोग आते हैं अपने नेक्स्ट प्लेयर की तरफ, जो कि होने वाले हमारे Sudip Sarkar. तो गाइस सर आप लोग को भी पता है हमारे सुदीप द लेजेंडरी सरकार कितने अच्छे तरीके का गेम प्ले करते हैं। और यार ये भी हमारे साबिर भाई की तरह हमारे पहले टाइम पे जब रीजन नहीं हुआ करता था, ग्लोबल हुआ करता था, उस समय हमारे इंडिया को रिप्रेजेंट करने के लिए ग्लोबल के टॉप वन में जाते थे। तो गाइस सर हमारे Sudip Sarkar भाई को मैंने थर्ड नंबर पे इसलिए रख रखा है क्योंकि यार ये समय के साथ साथ अपने गेम प्ले में भी इंप्रूवमेंट लेके आ रखे हैं। और यार जैसे कि आप लोग को पता है आजकल के टाइम पे one tap headshot, drag headshot और यार ज्यादा से ज्यादा हेडशॉट परसेंट का जमाना है। और यार हमारे Sudip Sarkar आजकल के जमाने के तरह ही गेम प्ले करते हैं। और आप लोग को भी पता है एक टाइम पे हमारे Sudip Sarkar भाई के सबसे ज्यादा हाईएस्ट लाइक्स थे, सबसे ज्यादा हाईएस्ट लेवल थी। लेकिन गाइस लेवल के मामले में डैडी कॉलिंग ने उनको पछाड़ दिया। लेकिन गाइस अभी भी दिल से मैं सुदीप भाई को नंबर वन पे मानता हूं, क्योंकि आज जो बंदा सबसे ज्यादा खेलेगा, जो सबसे ज्यादा गेम में रुपए इन्वेस्ट करेगा, वही नंबर वन पे रहेगा लेवल के मामले में, ये तो आपको भी पता है। सो गाइस लेकिन दिल से मैं अभी भी सुदीप भाई को नंबर वन पे मानता हूं। तो गाइस अगर आप लोग हमारे सुदीप भाई के फैन हो, अगर आप लोग इनकी गेम प्ले के फैन हो, तो यार आप लोग को कमेंट सेक्शन में जाके लिखना है हैशटैग Sudip Sarkar. तो यार आप लोग को भी पता हमारे Sudip Sarkar कितना अच्छा तरीके का गेम प्ले करते हैं। तो गाइस अब हम लोग बढ़ते हैं अपने सेकंड नंबर के प्लेयर की तरफ, जो कि होने वाले हमारे अंकुश भाई। मतलब यार ये बंदे ने एकदम इतिहास बना रखा है, क्योंकि गाइस ये बंदा हर सीजन ग्रैंड मास्टर अपना कंप्लीट करते हैं और यार इवन ग्रैंड मास्टर ही नहीं, ग्रैंड मास्टर के अंदर ये हमेशा टॉप हंड्रेड के अंदर आप लोग को देखने को मिल जाएगा। और यार इवन इस सीजन भी इसने अपना टॉप हंड्रेड के अंदर कंप्लीट कर लिया है। तो गाइस जितने भी हमारे अंकुश भाई के फैंस हो, उन सभी लोग के लिए एक सबसे बड़ी खुशखबरी मैं लेके आ रहा हूँ, जो कि यार अभी तक ऑफिशियली अनाउंस नहीं हुई है। लेकिन गाइस मैं इसको अनाउंस करने वाला हूं कि हमारे अंकुश भाई अब आ रहे हैं ई स्पोर्ट में। जी हाँ, वो खेलेंगे मोबाइल में ही। और यार उन्होंने खुद का एक लाइनअप बना लिया है और उनकी टीम का नाम है ए एफ एफ, यानी कि अंकुश फ्री फायर। और यार उनकी लाइनअप में मेरे एक अभिन्न मित्र यानी कि त्यागी जी भी शामिल है, जो कि पहले ऑप्टिमम ई स्पोर्ट से खेला करते थे। तो गाइस यार काफी ज्यादा खुशी की बात है। आप लोग को ये खुशी की बात कैसी लगी, आप लोग को ये न्यूज़ कैसी लगी, मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। तो गाइस अब हम लोग आते हैं नंबर वन प्लेयर की तरफ, जो कि होने वाले हैं हमारे Total Gaming. यार आप लोग सोचेंगे कि यार मैंने Total Gaming को नंबर वन पे क्यों रखा, क्योंकि यार ये बंदा अभी तक तो ग्रैंड मास्टर कभी पहुंचा ही नहीं है। तो गाइस यार मैंने इसको नंबर वन पे इसलिए रख रखा है क्योंकि गाइस यार ये बंदा हर सीजन हर सीजन लिटरली हर सीजन यार ये ट्राई करता है, लेकिन कभी हो ही नहीं पाता। मतलब <laughs> दिल से बुरा लगता है यार, कभी हैकर मार जाता है, कभी स्क्वाड अच्छी नहीं मिलती, कभी कुछ हो जाता है। Ajju Bhai आपके साथ ही ऐसा क्यों होता है? कभी आप दो लाख डायमंड लगाने के बावजूद बनी एम पी फोर्टी केवल एक दिन के लिए निकाल पाते हो, तो यार हमेशा आपके साथ ही क्यों होता है ऐसा, मुझे समझ में नहीं आता। तो यार मैंने एक हमारे Ajju Bhai को श्रद्धांजलि देने के लिए, मतलब उनकी मेहनत को एकदम यार सल्यूट करते हुए मैंने इसलिए हमारे Ajju Bhai को नंबर वन पे रख रखा है। इवन वो हमेशा यार कभी भी ग्रैंड मास्टर नहीं पहुंचे, लेकिन मैंने फिर भी उनको नंबर वन पे रख रखा है, क्योंकि गाइस जिस तरीके का डेडिकेशन ये बंदा दिखाता है, मुझे मतलब हंसी भी आ रही है गाइस, सॉरी, लेकिन गाइस सर सच्चाई तो सच्चाई है ना, आप लोग ऑफेंड मत होना, क्योंकि गाइस सर ये फनी वे में आप लोग को मैं बता रहा हूँ। सो गाइस आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। लाइक एम करते हैं इस वीडियो का वन के लाइक्स, तो गाइस वन के लाइक्स आप लोग प्लीज करवा देना इस वीडियो में। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए पीस आउट।